प्यारे बच्चों उपर दी गई तसावीर के मुशाहिदे से और आपके वालदयायन से गुफ्तवू करने से आपको पता चैगरा होगा के तफरी के यानी के मज़ा उठाने के या लुट को उठाने के कुछ जराय ऐसे हैं जिने हम खुद अपने आखों से जाकर देखते हैं और कुछ जराय ऐसे हैं जिने हम घर बैठे चहार दीवारी के अंदर ही देखते हैं तो प्यारे बच्चों आपने देखा होगा के जादूगर या सिनीमा वाला या कटकुतली वाला या नुकर नाटक या जोकर या कोई गवैया जब हमारे मुहले में आता है तो हम दोड़ में जमा हो जाते हैं भीर जमा कर लेते हैं और फिर उससे हम लुद्फ अंदोज होते हैं फर्ज करें आपके मुहले में कोई मदारी आ गया है बंदर को लेका तो आप क्या करेंगे अप दोड़ते हुए जाएंगे और वहां भीर लगा कर जमा हो जाएंगे और डुग डु रास्त जड़ाय क्या कहते हैं रास्त जड़ाय यानि इनको देखने के लिए हमें कुछ जाना पड़ता है हम खुद अपनी आँखों से देखते हैं जिसे हम बराहे रास्त भी कर सकते हैं यानि के तफ्री के बरहाए रास्त जराय हैं जिने हम खुद देखकर इनसे लुथफ अंदोस होते हैं प्यारे बच्चों, आपके घर में या तो टीवी होगी, रेडियो, कम्प्यूटर वगरा होंगे ये जराय ऐसे हैं के इनको देखने के लिए हमें कहीं चालिकर नहीं जाना पड़ता हैं बलके हम घर बैठे ही सुकून और इत्मिनान से लुथ अंदोस होते हैं तो ऐसे जराय जिसे हम घर बैठे सुनते और देखते हैं उन्हें कहते हैं बिल रास्त जराय क्या कहते हैं बिल रास्त तफ्री के जराय इन्हें देखने के लिए हमें कहीं जाना नहीं पड़ता या अगर हमें ये देखना हो तो ऐसा नहीं है कि ये प्रोग्राम अगर देहली में हो रहे तो हम देहली में जाकर देखेंगे नहीं बलके हम हमारे धर में ही TV या computer के जर्गे वो program देख सकते हैं तो प्यारे बच्चों हाला के ये program तो ही बहुत दूर हो रहा है लेकिन इनकी सदाबंदी और अक्सबंदी की जाती है सदाबंदी यानि क्या इनकी आवाजों की यानि इन प्रोग्रामों की आवाज को रेकॉर्ड किया जाता है जिसे हम सदाबंदी करते हैं और अक्सबंदी यानि के जैसे मैं आपको ये वीडियो बता रही हो तो ये वीडियो और मैं ये एक जगा पर क्या किया गया है इनकी अक्सबंदी की गये यानि इन तसावीर को catch किया गया है यानि इनको record किया गया है फिर उसे क्या किया गया नाश रखिया गया है तो ये होता है अक्सबंदी तो सदावंदी यानि आवाज को record करना और अक्सब प्रोग्राम कहीं दूर उते हैं लेकिन हमकी सृधा बढ़ी या अस्तरन करको इससे पूरी दुमजा में दिखा सकते हैं इसलिए इन प्रोग्रां को तप्री के नश्रियाती जराए करते हैं क्या कहते हैं तफ्री के नश्रियाती जराय क्योंकि इन्हें एक जबा से पूरी दुन्या में नश्र किया जाता है इसलिए इन्हें तफ्री के नश्रियाती जराय कहते हैं और ऐसे जराय जो हम खुद जापर देखते हैं इन्हें हम तफ्री के रास्त जराय भी कह सकते हैं तो प्यारे बच्चों, लेकिन एक बात यार ही रखें, कि हम जो तफ्री के नश्रियाती जराय इस्तिमाल करते हैं, वो हमारे लिए भी और जानवरों और परिंदों के लिए भी नुपसान दे होता है। इसलिए इनका इस्तिमाल हमें बहुत ही एहतियार से करना चाहिए।